आप सभी स्टूडेंट्स का ई प्रैक्टिकल सेशन में स्वागत है। मैं Dinesh Chand Sharma, government polytechnic college Alwar. Diploma first year के ELECTRICAL WORKSHOP subject code number 109 के प्रैक्टिकल नंबर एक में आज का टॉपिक है वायर्स एंड केबल्स। वायर और केबल के बारे में आप क्या जानते हैं? वायर एक सिंगल कंडक्टर होता है। यदि उस सिंगल कंडक्टर पर पीवीसी का इंसुलेशन चढ़ा दिया जाए तो वो इंसुलेटेड वायर बन जाता है। ऐसे एक या एक से अधिक इंसुलेटेड वायर को यदि एक जैकेट में डाल दिया जाए तो वो केबल बन जाती है। यदि इस जैकेट के ऊपर जीआई की आर्मरिंग कर दी जाए तो ये आर्मर्ड केबल बन जाती है। इस प्रकार वायर, केबल, केबल में अनआर्मर्ड और आर्मर्ड, ये मैं आपको अगली स्लाइड में कंस्ट्रक्शन ऑफ केबल का फिगर दिखाकर समझाने की कोशिश करूँगा। फिगर नंबर एक पर कंडक्टर मल्टी स्ट्रैंड शेप में दिखाया हुआ है। मल्टी स्ट्रैंड का मतलब है बारीक बारीक कई कंडक्टर मिलके एक कंडक्टर बनाते हैं। इस कंडक्टर के ऊपर यहाँ पीवीसी का इंसुलेशन चढ़ा हुआ है, इसलिए हम इसको ये कह सकते हैं PVC copper wire multi strand shape में। पीवीसी की जगह हम वीआईआर या सीटीएस भी ले सकते हैं, या यूँ कह सकते हैं वायर उसके इंसुलेशन के अनुसार कई प्रकार के हो सकते हैं। इसी तरह वायर उसके कंडक्टर के अनुसार भी दो तरह का हो सकता है, एल्यूमिनियम और कॉपर। इसी तरह से कंडक्टर सॉलिड स्ट्रैंड में भी मिल सकता है और मल्टी स्ट्रैंड में भी मिल सकता है। मल्टी स्ट्रैंड आपको फिगर नंबर एक में दिखा दिया गया है। अब सॉलिड स्ट्रैंड के लिए फिगर नंबर दो को देखिए। सॉलिड स्ट्रैंड वायर का मतलब है उसमें जो कंडक्टर काम में लिया है वो अपने आप में सॉलिड है, सिंगल पीस में है। यहाँ फिगर नंबर दो में जो केबल दिखाई गई है वो अनआर्मर्ड केबल है, तीन कोर की केबल है। कोर के आधार पर भी केबल कई प्रकार की होती हैं। यहाँ जो आपको दिखाई दे रहा है वो तीन कोर है। आप समझ गए होंगे मल्टी स्ट्रैंड कंडक्टर क्या होता है, सॉलिड स्ट्रैंड कंडक्टर क्या होता है, अनआर्मर्ड केबल क्या होती है, तीन कोर से क्या मतलब है। अब मैं आपको फिगर नंबर तीन में आर्मर्ड केबल की कंस्ट्रक्शन को बताता हूँ।
इसके कंस्ट्रक्शन में पहला पार्ट है कंडक्टर, अर्थात चालक। चालक के आधार पर मैंने आपको बताया कॉपर भी हो सकता है, एल्यूमिनियम भी हो सकता है, मल्टी स्टैंड शेप भी हो सकती है, सॉलिड स्टैंड शेप भी हो सकती है। चालक के बाद दूसरा पार्ट बनता है इसका कोर। यहाँ जो केबल मैंने दिखाई हुई है, ऊपर वाली केबल में दो कोर दिखाए गए, अर्थात इसमें दो चालक इंडिविजुअली इंसुलेटेड हैं और इस तरह से इसमें दो कोर बन रही हैं। नीचे वाली केबल में थ्री एंड हाफ, साढ़े तीन कोर बन रही है। इसी तरह से जब इस अलग-अलग इंसुलेटेड कोर को एक जैकेट में डाल दिया जाता है तो अब आगे आपको जैकेट दिखाई दे रहा है जहां एरो चल रहा है। यदि इस जैकेट के ऊपर जीआई की आर्मरिंग कर दी जाए तो ये आर्मर्ड केबल हो जाती है। ये आर्मर केबल को मैकेनिकल डैमेज से रोकता है, अर्थात केबल को एक सुरक्षा कवच प्रदान करता है। इसीलिए इस केबल का नाम आर्मर्ड केबल है। अब लास्ट में इस आर्मर्ड केबल के ऊपर भी इंसुलेशन का एक आवरण चढ़ा दिया जाता है। यहाँ पीवीसी का इंसुलेशन चढ़ाया हुआ है। इस तरह से मैंने आपको आर्मर्ड केबल का कंस्ट्रक्शन बताया। अब मैं आपको डिस्प्ले में कई सारी केबल्स वायर दिखा रहा हूँ। हालांकि इस बोर्ड पे बहुत सारे वायर एंड केबल्स हैं, या यूं कह सकते हैं ये board electrical second year third year के मतलब से भी बनाया हुआ है। यूं तो केबल के प्रकार बहुत हैं, केबल के बहुत पैरामीटर हैं, लेकिन यहाँ मैं आपको आपके प्रैक्टिकल से संबंधित या डोमेस्टिक वायरिंग से संबंधित वायर्स केबल के बारे में बताऊंगा और उनकी लगभग कीमत आपको दूंगा। जिस आइटम की मैं लगभग कीमत दे दूं, समझें आपको फर्स्ट ईयर में अभी वर्कशॉप के प्रैक्टिकल में इन वायर्स या केबल की ज़रूरत होगी। तो हम इस बोर्ड के कॉलम नंबर फर्स्ट पे आते हैं। इस कॉलम में पीवीसी आर्मर्ड केबल 1100 वोल्टेज ग्रेड दिखाया हुआ है, जिसको मैं जूम करके दिखा रहा हूं। यहाँ वोल्टेज ग्रेड से मतलब है वह अधिकतम वोल्टेज जो इस केबल को दी जाएगी। यदि इस वोल्टेज से ज़्यादा वोल्टेज देते हैं तो इस केबल में यूज किया हुआ इंसुलेशन क्रैक हो जाएगा। अब यहाँ नंबर एक पे जो केबल दिखाई हुई है, इसका स्पेसिफिकेशन मैं आपके सामने पढ़ता हूँ तो आपको अच्छे से समझ आ जाएगा, क्योंकि आप कंस्ट्रक्शन देख चुके हैं केबल का। इसके स्पेसिफिकेशन में जो कॉलम का टाइटल है वो तो प्लस होगा ही होगा, उसके बाद आपको लिखना है two core six square M M aluminium solid strand. इस केबल से अब आप इस तरह से समझेंगे, इस केबल में दो कोर हैं, कोर दिखाई दे रही है रेड और ब्लैक।
अर्थात दो कोर है। सिक्स स्क्वायर एम एम का मतलब है प्रत्येक कोर का क्रॉस सेक्शन एरिया, अनुप्रस्थ काट क्षेत्र फल छह एम एम स्क्वायर है। एल्यूमिनियम का इसमें कंडक्टर यूज किया हुआ है और वो कंडक्टर सॉलिड स्टैंड शेप में है। पीवीसी का इसका इंसुलेशन है। इस तरह से इस केबल का कंप्लीट स्पेसिफिकेशन बनता है। पीवीसी आर्मर्ड केबल 1100 वोल्टेज ग्रेड, दो कोर, 6 M M square, aluminium solid strand. इस केबल का यूज हमारे घर की वायरिंग में, जिन घरों में सिंगल फेस का कनेक्शन है, सर्विस लाइन से मीटर तक इस केबल को हम काम में लेते हैं। हो सकता है आपके घर के लोड के अकॉर्डिंग सिक्स स्क्वायर की जगह एट स्क्वायर एम एम या टेन स्क्वायर एम एम भी हो सकता है। यहाँ जो केबल दिखाई गई है उसकी कीमत लगभग तीस रुपये प्रति मीटर है। अब नेक्स्ट केबल पे चलता हूँ। यहाँ जो केबल दिखाई गई है ऊपर का टाइटल वही रहेगा, उसके साथ जो प्लस हो जाना है वो है three core 1.5 square M M copper solid strand. मैं समझता हूँ आप लोग समझ गए होंगे। यहाँ तीन कोर होंगी, प्रत्येक कोर का क्रॉस सेक्शन 1.5 एम एम स्क्वायर होगा। कंडक्टर कॉपर है जो सॉलिड शेप में है। थ्री फेज सप्लाई या थ्री फेज मशीन को कनेक्ट करने में इस केबल का यूज है। इसके बाद नेक्स्ट केबल आ रही है four core ten square M M aluminium solid strand. इसमें कोर की संख्या चार होगी, प्रत्येक कोर का क्रॉस सेक्शन एरिया 10 स्क्वायर एम एम होगा। कंडक्टर एल्यूमिनियम का है जो सॉलिड स्टैंड में है। इस तरह की केबल जिनके घरों में थ्री फेस का कनेक्शन है वो लोग सर्विस लाइन से मीटर तक काम में लेते हैं, जिसमें थ्री फेस प्लस न्यूट्रल, ऐसे three phase four wire system के लिए यह केबल काम में आती है। इस केबल का रेट लगभग साठ रुपये स्क्वायर साठ रुपये रनिंग मीटर होगा। नेक्स्ट केबल आ रही है फोर कोर में ही सोलह स्क्वायर एम एम है, एल्यूमिनियम कंडक्टर है, कंडक्टर मल्टी स्टैंड शेप में है। नेक्स्ट केबल आ रही है साढ़े तीन कोर पैंतीस square M M aluminium multi strand. इस केबल का भी मैं आपको पूरा स्पेसिफिकेशन एक बार बता देता हूं। PVC armoured cable, voltage grade 1100, three and half core, thirty five square M M, aluminium multi strand.
यह इसका कंप्लीट स्पेसिफिकेशन होगा। यहाँ थ्री एंड हाफ कोर से मतलब है इसकी प्रत्येक कोर 35 स्क्वायर एम एम की होगी, इसकी न्यूट्रल कोर 16 स्क्वायर एम एम की होगी, जो लगभग 35 से हाफ बनती है। इस केबल का मैक्सिमम करंट 110 एम्पियर है। अब नेक्स्ट कॉलम पे चलते हैं। कॉलम नंबर दो में मैंने दिखाया हुआ है PVC unarmoured cable, voltage grade 1100। ये टाइटल प्रत्येक केबल के साथ जुड़ेगा। उसके बाद उसका इंडिविजुअल डिटेल जो नीचे दिया हुआ है, यहाँ फर्स्ट नंबर पे जो केबल आ रही है two core six square M M aluminium solid strand. इस केबल को टेपिंग भी बोलते हैं। यह केबल पहले सर्विस लाइन से मीटर तक काम में आती थी, आजकल इसकी जगह आर्मर्ड केबल ने ले ली है। दो कोर से आप समझ गए होंगे। छह M M square cross section area है, उसको भी आप जान गए होंगे। सॉलिड स्टैंड कंडक्टर है, एल्यूमिनियम का कंडक्टर है। नेक्स्ट केबल आ रही है three core one square M M copper multi strand. इस केबल को हम फ्लेक्सिबल केबल भी बोल सकते हैं। इस केबल का भी हमारे घरों में यूज है। आपके एसी, फ्रिज, कूलर की सप्लाई लीड बनाने में इस तरह की केबल को काम में लिया जाता है। आपके एपरेटस की रेटिंग के according cross section area plus minus हो सकता है। इस केबल की कीमत लगभग तीस रुपए मीटर होगी। यहाँ जो केबल दिख रही है आपको, इसमें तीन कोर हैं। प्रत्येक कोर का अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल एक एम एम स्क्वायर है, कॉपर का कंडक्टर है, मल्टी स्ट्रैंड शेप में है। मैक्सिमम करंट इस केबल का बारह एम्पियर है। इसके बाद वही three core 1.5 square M M copper multi strand flat shape में केबल है, इसलिए इसको फ्लैट केबल भी बोलते हैं। नेक्स्ट केबल चल रही है six core 1.5 square M M copper solid strand. यहाँ सिक्स कोर की अनआर्मर्ड केबल है, जिसकी प्रत्येक कोर का cross section area 1.5 square M M है, कॉपर का कंडक्टर है, सॉलिड स्टैंड शेप में है। कंट्रोल सर्किट की केबलिंग के लिए, वायरिंग के लिए इस तरह की केबल को काम में लेते हैं। इसका मैक्सिमम करंट 16 एम्पियर है। नीचे जो केबल दिखाई गई है, इस केबल पर four core four square M M copper multi strand, अर्थात इसमें चार कोर हैं। प्रत्येक कोर का क्रॉस सेक्शन एरिया चार स्क्वायर एम एम है, कंडक्टर कॉपर का है, मल्टी स्टैंड शेप में है।
अगली स्टेप पे चलते हैं। इसको मैं जूम करके आपको दिखा रहा हूँ। यहाँ मल्टी स्टैंड वायर दिखाए हुए हैं, जिनका वोल्टेज ग्रेड 650 ऑब्लिक 1100 वोल्टेज ग्रेड है। आजकल बिल्डिंग में जो वायरिंग चल रही है, वो मल्टी स्टैंड वायर में ही 99 परसेंट हो रही है। यहाँ नंबर एक पे जो वायर दिखाया हुआ है, इसकी डिटेल को मैं पढ़ता हूँ। आपको इजीली समझ में आएगा ही। PVC copper wire 0.75 square mm PVC का मतलब इसका इंसुलेशन जो है पीवीसी में है। कॉपर का मतलब है इसका कंडक्टर कॉपर का बना हुआ है। मल्टी स्टैंड ऑलरेडी मैंने ऊपर कॉमन कर ही रखा है सबके साथ। इसकी कोर का सेक्शन है, क्रॉस सेक्शन एरिया है 0.75 स्क्वायर एमएम, मैक्सिमम करंट सात एम्पियर। नेक्स्ट वायर आ रहा है PVC copper wire one square mm, maximum current बारह एम्पियर। नेक्स्ट वायर आ रहा है PVC copper wire 1.5 square mm, maximum current 16 ampere. Next wire आ रहा है H R F R PVC copper wire 2.5 square mm, maximum current 24 ampere. यहाँ एच आर एफ आर एक पीवीसी की स्पेशल क्वालिटी है जो heat resistant and fire resistant PVC है। नेक्स्ट वायर आ रहा है H R F R PVC में ही copper wire four square M M, जिसका मैक्सिमम करंट बत्तीस एम्पियर है। आपने देखा होगा आपके घर के लोड के अकॉर्डिंग कंडक्टर का क्रॉस सेक्शन एरिया बढ़ता चला जाएगा। यदि घर का लोड कम है तो आप कम क्रॉस सेक्शन एरिया के वायर को काम में लेंगे। घर का लोड जितना भी होगा उसके अकॉर्डिंग आपको वायर का सिलेक्शन करना है। अब मैं इनकी आपको लगभग कीमत बताता हूँ। Point seven five M M square की जो केबल होगी उसका एक रोल लगभग चार सौ रुपये। वन स्क्वायर एम एम की जो वायर होगी उसका एक रोल लगभग छः सौ रुपये। Two point one point five square M M की जो केबल होगी उसका रेट सात सौ पचास रुपये एक रोल का। टू पॉइंट फाइव लगभग बारह सौ तेरह सौ रुपये का एक रोल और फोर एम एम स्क्वायर दो हज़ार के आसपास का एक रोल।
एक रोल में 100 मीटर आपको वायर मिलेगा। अब नेक्स्ट स्टेप पे चलते हैं, सॉलिड स्टैंड वायर। टाइटल का ये कॉमन आपको प्लस करना है, सॉलिड स्टैंड वायर 650 oblique 1100 voltage grade. Solid strand wire पहले प्रचलन में थे, आजकल इसको काम में नहीं लेते हैं, लेकिन मैं आपको इसके केवल दो वायर बता देता हूँ उदाहरण के तौर पर। नंबर एक पे जो वायर है पीवीसी एल्यूमिनियम वायर 1.5 स्क्वायर एमएम, इसका मतलब है ये सॉलिड स्टैंड वायर है जिसका क्रॉस सेक्शन एरिया 1.5 स्क्वायर एमएम है। पीवीसी का इस पे इंसुलेशन है, कंडक्टर एल्यूमिनियम का है। आपको लैब में या वर्कशॉप में इस तरह के वायर से भी काम करने का मौका मिल सकता है। इस वायर की एक रोल की कीमत लगभग दो सौ रुपये है। इसी कॉलम में लास्ट में मैं आपको एक वायर और दिखा देता हूं। ये वायर मैंने आप लोगों की जानकारी के लिए सॉलिड स्टैंड में लगाया हुआ है, हालांकि ये मल्टी स्टैंड वेसल कंडक्टर है जो ओवरहेड लाइनों पे काम में लेते हैं। इस कंडक्टर का शॉर्ट में नाम है A C S R. A C S R की फुल फॉर्म है एल्यूमिनियम कंडक्टर स्टील रेनफोर्स्ड, अर्थात इस कंडक्टर के बीच में एक स्टील का वायर है और इस वायर के चारों तरफ एल्यूमिनियम के कंडक्टर को लपेटा हुआ है। यह वायर ओवरहेड लाइनों के पर्पज के लिए है। अब मैं नेक्स्ट स्टेप पे चलता हूं, जहां कुछ वाइंडिंग वायर दिखाए हुए हैं। इस वाइंडिंग वायर को मैंने जूम करके दिखाया। यहाँ चार तरह के मैंने वाइंडिंग वायर डाल रखे हैं, जिनका नाम है super enamelled winding wire. Copper wire के ऊपर इनामल को कोट कर दिया जाता है और वो वाइंडिंग वायर बन जाता है। आपके घरों की चोक, फैन, मोटर, ट्रांसफार्मर वगैरह वाइंडिंग करने में इस तरह के ही तार काम में लिए जाते हैं। अब यहाँ एक देखने वाली चीज ये है जो मैं आपको समझाना चाह रहा हूँ। जैसे फर्स्ट वाइंडिंग वायर है, इसका स्टैंडर्ड वायर गेज है 36, अर्थात 36 गेज का जो वायर होगा उसका डायामीटर होगा point one nine three M M. इसी तरह से लास्ट का वायर देखिए, 24 एस डब्ल्यू जी वायर है जिसका डायामीटर होगा point five five nine M M. अर्थात जितना गेज बढ़ता जाएगा उतना उसका डायामीटर कम होता जाएगा।
अब वाइंडिंग वायर के बाद मैं आपको दिखा रहा हूँ कुछ ऐसे मल्टीपर्पज वायर जो इलेक्ट्रिकल या इलेक्ट्रॉनिक्स पर्पज से हमारे घरों में काम आते हैं। नंबर एक पर है PVC flexible wire twin twist. Twin twist का मतलब है दो इंसुलेटेड वायर आपस में लिपटे हुए। यहाँ जो वायर आपस में लिपट रहे हैं वो दो कोर बन जाती है। मोस्टली हमें कहीं टेम्परेरी सप्लाई देनी हो तो हम इस तरह का वायर काम में ले लेते हैं। ये वायर जो यहाँ लगा हुआ है उसकी रेटिंग है तेईस छिहत्तर। तेईस क्षेत्र का मतलब है क्षेत्र गेज के इसमें तेईस वायर हैं। नेक्स्ट वायर है इसमें PVC flexible flat copper wire दो कोर में। छोटे एपरेटस को सप्लाई देने के लिए जहाँ अर्थ की हमें ज़रूरत नहीं है, केवल न्यूट्रल फेस देने हो तो इस तरह की सप्लाई लीड बना के काम में लेते हैं। यहाँ जो लीड लगी हुई है वो चौदह क्षेत्र है, मतलब क्षेत्र गेज के चौदह वायर हैं इसमें। नेक्स्ट है टेलीफोन केबल इंडोर। जब घरों की वायरिंग करते हैं तो आजकल इंडोर टेलीफोन के लिए भी केबलिंग करने लगे हैं। यहाँ जो केबल दिखाई हुई है फोर पेयर के लिए। नेक्स्ट है कोएक्सल केबल, जिसकी रेटिंग आर जे सिक्स है। इस तरह की केबल टीवी डिश एंटीना के लिए काम में लेते हैं। आजकल वायरिंग में यह भी लोग काम में लेने लगे हैं। नेक्स्ट वायर आ रहा है PVC tinned copper wire one oblique twenty five, अर्थात पच्चीस गेज का एक कॉपर वायर जिसको टिन किया हुआ है। टिंड वायर के फायदे ये हैं, उस पर सोल्डरिंग इजी से होती है, इसलिए इलेक्ट्रॉनिक्स वाले सर्किट को जोड़ने में इस तरह के वायर को अधिकतर प्रयोग करते हैं। लास्ट में एक केबल दिखाई हुई है जिसको फ्लैट रिबन केबल बोलते हैं। यहाँ जो रिबन केबल है वो दस कोर की दिखाई गई है। यह कंप्यूटर, टीवी वगैरह के सर्किट के कनेक्ट कनेक्शन करने में इसको काम में लेते हैं। इस प्रकार मैंने आपको डेमोन्स्ट्रेशन बोर्ड दिखाया है जिसमें बहुत सी पावर वायरिंग की केबल है, डोमेस्टिक वायरिंग के वायर है, वाइंडिंग वायर है, कुछ मल्टीपर्पज वायर है। आशा है आपको समझ में आया होगा। आज के लिए बस इतना ही। धन्यवाद।